हेलो स्टुजेंट्स आपका ICIT online classes में बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं आपको Microsoft Excel में पढ़ाने वाला हूँ advanced filter advanced filter को संभवता हर Meter जानते होंगे जो Excel को पढ़ने होंगे पर advanced filter में अभी तक जो आप advanced filter कर रहा थे वह static nature में हाज कि आज हम लोग करेंगे कि dynamic advanced filter का का काम हम कैसे करें जैयों यह इसका देमो में दिखाऊंग आपको ज़ादा समझ में आएगा जैसे मैंने एक शीट त्यार किया है माल लेते हैं आपका कोई इंजिनरिंग कालेज है आपके पास बहुत सारे स्टुडेंट्स हैं उनके डेटा का आपने लिस्ट बना रखा है नेम, कास्ट, कोर्स, समेस्टर, स्ट्रीम यहां मैंने तो लिम्टेड डेटा लिखे ह पर यह आपके लाखों के संख्या में हो सकते हैं तो अक्सार आपको इन में से किसी विशेश डेटा को फैच करके, निकाल करके, क्वेरी करके एक अलग अस्थान पर लाना होता है तो मैंने यहां पर क्राइटेडिया रेंग बना रखा है जैसे कोर्स नेम में अभी बीटेग दिख रहा है तो बीटेग वाले स्टुडेंट इस वाले लिस्ट से यहां आ गये हैं अगर मैं यहाँ पे डिप्लोमा लूं तो डिप्लोमा लेने पे डिप्लोमा वाले बच्चे अभी यहां नहीं आ रहे हैं क्यिकि आपका जो अभी advance filter है वो static है तो आपको फिर से advance filter command का चलाना होगा और ये जो पूरी प्रक्रिया है आपको फिर से करनी होगी तब आएगा आपका डिप्लोमा आला अब मैं अगर डिप्लोमा के साथ यहां पर समेश्टर ले लूँ तो फिर आपको जाना पड़ेगा एडवांस फिल्टर में और फिर से वो तीम बाते बतानी होगी पर अगर आप चाहते हो कि बार-बार मुझे एडवांस फिल्टर में ना जाना पड़े यहां से मैं जो चुनू और उसका फ्रेश लिस्ट आ जाए तो यहां मैंने देखी एक बेटन बना रखा है मैं इस पर क्लिक करूंगा तो देखिए टिप्लोमा और फर्स सेमेस्टर के एक स्टु्डेंट है तो एक ही आगये अगर मैं कैवल डिप्लोमा ले लेता हूँ तो डिप्लोमा का सारा इस्टुडेंट आ गया अब मैं अगर यहां पर stream की बात करूँ यहां से मैं civil लेलू और refresh करूँ तो केवल civil लेला लेज जाएंगी तो यहां अगर चारों बाते हैं तो जो चारों को satisfy करेंगे वो आएंगे या जो आपकी बातें यहां दिखेंगी वो आएंगी और आपको refresh कर देना होगा तो यहां हमें बार-बार advanced filter को नहीं चलाना होता है तो यह एक तरीका हो गया दूसरा तरीका यह है कि list हमारा यहां है और हम किसी एक another sheet में हैं हम यहां भी query कर सकते हैं जैसे यहां मैंने IT के बज़ाए CS ले लिया मैं refresh कर रहा हूं तो CS वाला आ गया मैं अगर यहां पर civil को ले लेता हूं refresh कर रहा हूं तो civil वाला आ गया अगर मैं इसके साथ साथ यहां course diploma ले लूँ तो अभी diploma civil वाला जो होगा वो आ जाएगा तो मैं आपको आज यह दो बाते बताने वाला हूं कि dynamic advanced filter आप जिस seat पे हैं उसी पे कैसे करेंगे और अगर another seat पे वो हमें लेके आना है तो कैसे करेंगे इसकी चर्चा आज के वीडियो में होने वाली है तो चलिए सीखते हैं कैसे होगा तो यह मैंने एक list बना रखा है यहां हमारे students के सारे detail है यह मेरा criteria range है और यह मेरा copy range है अभी मैं चाहता हूं कि यहां मैं drop down का list बना लूँ तो drop down के लिए हमें पहले cast बनाना है तो cast में journal OBC और SC सम्वतर तीन है तो अगर मैं इस नहां पर list बनाऊं और source में यह range लेलू तो यह duplicate value भी आ जाएगा तो अगर आप चाहते हैं कि देखा जाए कि इन में से unique value कौन सा है तो आप कहीं भी अपने selection को ले लीजे और alt के शार्ट down arrow की press करिए तो यहां आपको दिख जाएगा कि journal OBC और SC यह तीन category के ही students हैं तो एक तरीका है क इसे कर सकते हैं दूसरा तरीका यह है कि हम इनको यहां sir copy कर लें और copy करने के बाद कहीं पर paste कर दें और data में हमें कमांड मिलता है remove duplicate उसको लेके ok कर दें तो देखें यहां पर जो unique value थी हमें वो मिल गई तो हम यहां के drop down के लिए इस source को select कर लेते हैं पर चुकि यहां पर data ज्यादा नहीं है तो मैं अभी फिल हाल डारेक इसे लिस्ट के अंदर ही टाइप कर दूंगा तो यहां मैंने करजर रखा थोड़ा मैं जूम बड़ा कर लूँ जिससे आपको यह सही तरीके से दिखाई पड़े तो मैंने करजर यहां पर रखा और यहां पर रखने के बाद मैं data में चला आता हूँ और data में आने के बाद data validation कमांड चलाता हूँ तो data validation कमांड चलाने पर यह list आया यहां मैंने ले लिया list और source में हमारे पास वो value है वो general की है, obc की है और sc की है तो मैंने यहाँ OK कर दिया, तो यहाँ अगर आप देखें, तो यह drop down list यहाँ बन गया, अब मुझे course के लिए बनाना है, तो course में भी अगर आप देखना चाहें, तो किसी एक course में mouse click करके R के साथ down arrow करिये, तो आपको पता लग गया Civil CS IT, इतने तीन unique value हैं, तो यहाँ मैंने course क्लिक किया, data के अंदर मैं आता हूँ, data validation में, और यहाँ से मैं select कर लेता हूँ, list और हमारा जो course है, उसमें course name में एक B.Tech है, और एक हमारा है diploma, दो course है, तो यहाँ मैं OK कर देता हूँ, तो यहाँ पर इसका drop down list बन गया, अब मैं semester में आता हूँ, तो semester में भी देखा जाए, तो 1, 2, 3, किसी पर click करके, art के साथ down करिए, तो देखें, यहाँ पर बता देगा, कि कौन से unique value यहाँ पर है, तो जैसे यहाँ मैंने करजा रखा, और इसको ले लिया, तो बता रहा है, 1, 2, 3, तो यहाँ पर मैं बना लेता हूँ, इसका भी, तो data में आया मैं, यहाँ data validation में आया, यहाँ से मैंने list ले लिया, और यहाँ पर 1, 2, 3, यह ले लेता हूँ, ओके कर दिया, तो एक list यहाँ बन गया, अब stream की बात अगर है, तो करजा रखा, art के साथ down किया, तो देखें, civil csit, यह तीन है, तो यहाँ फिर मैं करजा रखूँगा, करजा रखने के बाद यह data validation चलाया, यहाँ से मैंने ले लिया list और list के लेने के बाद यहाँ हो गया, हमारा cs हो गया, कामा it हो गया, और कामा civil हो गया, और फिर यहाँ मैंने ok कर दिया, तो अभी मैंने पहला step यह किया है, कि पहले cast के लिए मैंने यहाँ पर drag down बना लिया है, और फिर अगर आप stream के लिए मैंने बना लिया है, और stream के लिए मैंने बना लिया है, तो मैं अभी यहाँ चाहता हो कि course का नाम जैसे माल लेते हैं, मैंने ले लिया यहाँ तो मैं चाहता हूं कि इस list में यतने diploma वाले students हैं, वह यहाँ पर आ जाएं, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, advance filter command का सहता लेना होगा तो कैसे चलाएंगे एडवांस फिल्टर यह अभी एडवांस फिल्टर में चला रहा हूं यह डानेमिक नहीं होगा अभी यह जो एडवांस फिल्टर होगा यह स्टैटिक होगा तो देखे कैसे चलेगा तो करजर कहीं भी रखदिते हैं फिर डेटा कोंते हैं मेंεις क्लिक करते हो में सब्सक्राइब प्रायिया लिस्ट रेइंग सब्सक्राइब मेर्लिस्ट अर्फटा एह श्रेकि रहाऊ पूरेटेरीण यह पूर टो makers मैंने इसका criteria रेन ले लिया और यहां पर जो मेरा heading है मैंने इस heading को यहां पर select करके okay कर दिया तो देखें यहां हो क्या रहा है कि diploma course के जो student है वह यहां पर easily आ गए अब मैं अगर यहां से course का नाम chain करता हूं और b-tech लेता हूं तो देखें यहां पर b-tech वाला student नहीं आया तो अभी मुझे क्या करना होगा advance filter को फिर से चलाना होगा तो मैं जितनी बार criteria value बन दूंगा उत्ती बार मुझे advance कमार्ण चलाना होगा तो यह तरीका सही नहीं है चुकि अभी यह static था तो इसे dynamic बनाने के लिए हमें micro का सहरा लेना होगा तो देखें हम लोग क्या करेंगे एक micro record करेंगे उस micro में जो advance filter वाला मैं step कर रहा हूं उसकी recording हो जाएगी पर micro को करने से पहले आप क्या करिए कि जो आपका यह data है जो आपका list है इसको आप select कर लिजे और जो name box है इसके अंदर क्लिक कर दीजे और इसके अंदर क्लिक करने के बाद आप इस list का एक नाम दे दीजे जैसे मैंने student दे दिया तो इस list का नाम एक student कर दीजे दूसरा काम यह करिए कि जो यह list range है इसको आप select कर लिजे और control t command चला के इसको as a table कर लिजे इससे फायदा ही होगा कि अगर इसमें मैं नया नाम add करूंगा तो dynamically add होता रहेगा तो यह मैंने table वाला काम कर लिया है यह हो गया एक काम अब इसके बाद मैं क्या करूंगा माइक्रो को रिकार्ड करूंगा तो माइक्रो को रिकार्ड करने के लिए व्यू में आता हूं है और व्यू में आने के बाद में मैंने रिकार्ड माइक्रो पे क्लिक किया तो रिकार्ड माइक्रो पे क्लिक करने पे एक box आया मैं यहां एक माइक्रो का नाम दे देता हूं ज एडवांस पे क्लिक करने के बाद copy to another location लेता हूँ और यह जो list range जो लिखा हुआ है अभी इससे आपको यहां से हटा देना है और हम लोगों ने जो list का नाम student दिया था वो यहां लाना है तो आप करोगे क्या कि F3 की प्रेस करोगे तो F3 की प्रेस करने पर जितने भी आपने नाम define किये हूँ आएंगे यहां से आप student ले लिजे तो यह आ गया अब आपको यहां पर criteria range जो देना होगा वो आपका यह वाला criteria range है तो मैंने यहां पर यह criteria range दे दिया अब यहां पर जो copy range है इस copy वाले range को यहां से अटाना है और यहां पर जो copy range है हमारा वो range मैं यहां लेके ok कर देता हूँ फिर ok करने के बाद आपको अपने recording को stop करना होगा view में मैं आया और micro में आया यहां मैंने stop recording कर दिया तो यह हमारा एक recording हो गया अब इस recording को मुझे एक button पे add करना होगा तो मैं insert में चलायाता हूँ और illustration के अंदर मैं shape के अंदर चला आता हूँ और कोई एक safe मना लेता हूँ और वो safe मैं यहां पर drag कर लेता हूँ तो जैसे मेरे ऊपर है कि वो मैं safe कहां बना रहा हूँ तो मैंने 보시p मा लेते हैं यहां ड्रा कर दिया अब जब shape बन जाए तो इसके उपर right button click करना है और right button click करने पे edit text में ज दिखेंगे ऐसे मैंने refresh कर दिया अब इसको select करके आप थोड़ा इसका size वगएरा बढ़ा कर सकते हैं अब यह size हमारा बढ़ा हो गया है यह मेरा एक बटन यहां बन गया अब करना यह है कि इस बटन के ऊपर right बटन क्लिक करना है अपने mouse का और यहां assign micro में आना है तो आपकी इतने में भी micro हैं हुआ हैंगे मैंने यहां one वाले micro को लेके okay कर दिया तो इस बटन से अब हमारा one नाम का micro लिंक हो गया तो अब देखें मैं यहां पर करता क्या हूं जैसे यहां मैंने btec ले रखा था मैंने यहां diploma ले लिया और मैं refresh पर क्लिक करूं दोखो यहां diploma आ गय तो अभी क्या है कि ऐसे आप कोई भी यहां से डेटा ले ऐसे जर्नल ले लिया जर्नल में मैंने माल लेते हैं यहां पर btec ले लिया और refresh पर क्लिक करूंगा तो fresh डेटा आपको यहां पर तुरन दिख जाएगा आपको advanced filter की सहता नहीं लेनी होगी तो है ना दोस्तो बहु अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि हमारा डेटा लिखा हुआ है sheet अलग और यहां खाली criteria रहेगा हमारा और यहां हमारा list range रहेगा तो यहीं पर ही सारा कुछ हमें लाना है तो जल्दी से मैं पहले यहां पर इनका त्यार कर लेता हूं list तो cast के लिए data में गया data validation command चलाया यहां से मैंने list ले लिया अब cast में journal है OBC है SC है एक यह बन गया अभी मैं course में आता हूं course में data validation चलाया यहां मैंने list लिया list में यहां पर course में b.tech और diploma तो यह मैंने यहां से add कर दिया इसकी list बन गई समेस्टर में मैं आया data validation में आया यहां मैं आ गया list में अब समेस्टर हमारा 1,3,2,3 है तो यह ले लिया इसकी list बन गई अभी मुझे stream में आना है तो stream में मैंने यहां any value के बजाए list लिया अब stream कौन सा है computer science है IT है हमारा civil है तो यह मेरा बन गया अब जब यह सारे list हमारे ब यहां भी एक micro record करना होगा तो उसके लिए मैं view पे आयोंगा micro में जाऊंगा record micro पे आऊंगा यहां मैंने एक नाम जैसे 2 दे दिया है identification के लिए okay कर दीजी अब मैं आऊंगा data में data में advance में आ गया advance में आने के बाद में मैंने यहां पर copy another वाला यूज किया और यहां list range में F3 प्रेस करके मैंने यहां student ले लिया और criteria range में यह जो criteria range है उसको मैंने select कर लिया और जो copy range है उसमें यह वाला जो range आ रहा था इसको लेके मैंने okay कर दिया चुकि अभी सारा data इसलिए आ गया चुकि यहां मैंने कोई criteria नहीं दे रखा था अब मैं micro को stop कर देता हूं और यहां भी एक button में बना लेता हूं और उसके उपर इसको assign कर देता हूं तो मैं shape में चलता हूं और जो भी shape आप चाहते हैं वो आप यहां पर ऐसे बना सकते हैं और उसके बाद आप इसपे edit text करके एक message लिख दीजे refresh और उस message को थोड़ा बढ़ाने कर लिया है अब इसपे right button क्लिक करना है एसाइंग माइक्रो में जाना है माइक्रो का नाम 2 है इसको लेके okay कर देना है अब देखे मैं करके देखता हूं तो यहां पर course का नाम मैंने B.Tech लिया और यहां मैं refresh कर रहा हूँ तो देखे B.Tech वाला student आ गया अब मैं यहां पयाओ अगर Plugins कर रहा हूं डिप्लोमा वाले के अंदर मैं प्लान कर रहा हूं computer science वाला आ है computer science वाला आ गया तो देखें यहां मैंने दो तरीका आपको बताया, एक another seat पे जाके हम कोईदी का काम कर रहे हैं और एक तरीका मैंने आपको बताया कि उसी ही seat पे रहके हम कैसे इसको यूज करेंगे तो ये काफी मज़ेदार चीज है, आपके profession में बहुत ही काम आएगा यूज करके देखेगा, अगर आपको कोई समस्या होगी तो comment में अपने समस्या को लिखेगा मैं उम्मीद करता हूँ, वीडियो आपको पसंद आया होगा आप लाइक करिए, शेयर करिए, और आप इसे subscribe करके bell icon को select करिए जिससे में कोई नया वीडियो बना हूँ, तो उसका alert आपको तुरन मिल जाया करें तो आज का वीडियो मैं यहीं समात कर रहा हूँ, आपका दिन सुभू